हेलो, कैसे हैं आप लोग? अच्छे हैं। देखिए, नाखून क्यों बढ़ते हैं, हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना। अब इससे पहले आपको पार्ट वन अपलोड कर दिए हैं, तो आप जा कर के पहले पार्ट वन देख लीजिए वहाँ से, ठीक है। उसके बाद पार्ट टू यहाँ पर देखिए तो पूरा पूरा समझ में आएगा आपको, ठीक है। तो आइए हम शुरू करते हैं पार्ट टू। लेखक यहाँ पर कहते हैं कि मेरा मन पूछता है किस ओर मनुष्य किस ओर बढ़ रहा है, पशुता की ओर या मनुष्यता की ओर, अस्त्र बढ़ाने की ओर या अस्त्र काटने की ओर। मेरी निर्बोध बालिका ने मानो मनुष्य जाति से ही प्रश्न किया हो। आपको पार्ट वन में हम पढ़ाए हैं कि लेखक जो है और उनके सामने उनकी बेटी प्रश्न पूछती है कि आखिर हमारे नाखून क्यों बढ़ते हैं, नाखून क्यों बढ़ते हैं। तो लेखक सोच में पड़ जाते हैं। तो यही हमें समझाने का प्रयास कर रहे हैं कि आखिर मनुष्य किस ओर बढ़ रहा है, पशुता की ओर या मनुष्यता की ओर, अस्त्र बढ़ाने की ओर या अस्त्र काटने की ओर। मेरी निर्बोध बालिका ने मानो मनुष्य जाति से ही प्रश्न किया है, है ना। जानते हो नाखून क्यों बढ़ते हैं? यह हमारी पशुता के अवशेष हैं। नाखून क्यों बढ़ते हैं? तो नाखून जो है कि हमारे पशुता के अवशेष है, मतलब यह दिखाता है कि तुम वही लाख वर्ष पहले वाले पशु हो जो आ, क्या होते पशु के साथ अपना जीवन जीते थे, है ना, एक ही ज़मीन पर रहते थे। मैं पूछता हूँ, जानते हो अस्त्र शस्त्र क्यों बढ़ रहे हैं? ये हमारी पशुता की निशानी है। भारतीय भाषाओं में प्रायः ही अंग्रेजी के इंडिपेंडेंस शब्द का समानार्थक शब्द नहीं है ना व्यवहृत होता है। मतलब भारत में अगर खोजिएगा है ना समानार्थक शब्द इसका किसका, इंडिपेंडेंस का, तो आपको नहीं मिलेगा, ठीक है, नहीं उपयोग किया जाता है। क्यों नहीं किया जाता है? देखिए कि भारतीय भाषाओं में प्रायः ही अंग्रेजी के इंडिपेंडेंस शब्द का समानार्थक शब्द व्यवहृत नहीं होता है। पंद्रह अगस्त को जब अंग्रेजी समाचार अंग्रेजी भाषा के पत्र इंडिपेंडेंस की घोषणा कर रहे थे, देसी भाषा के पत्र स्वाधीनता दिवस की चर्चा कर रहे थे। जब अंग्रेज हमारा देश जब आज़ाद हुआ पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, तो अंग्रेजी में उस चीज़ को कहा गया इंडिपेंडेंस, लेकिन नहीं, और उसका जो है कि हिंदी में इंडिपेंडेंस नहीं कहा गया, उसको कहा गया स्वाधीनता दिवस। अंग्रेजी में इंडिपेंडेंस डे और हिंदी में स्वाधीनता दिवस, दोनों में अंतर होता है। देखिए आगे अंतर समझाए यहाँ पर कि इंडिपेंडेंस का अर्थ है अधीनता या किसी की अधीनता का अभाव, पर स्वाधीनता शब्द का अर्थ है अपने ही अधीन रहना। अंग्रेजी में कहना हो तो सेल्फ डिपेंडेंस कह सकते हैं। यानी कि देखिए जो हम लोग यूज करते हैं स्वाधीनता, तो स्वाधीनता को हम लोग कह सकते हैं सेल्फ डिपेंडेंस, लेकिन सिर्फ इंडिपेंडेंस कहना उचित नहीं माना गया है।
मैं भी सोचता हूँ कि इतने दिनों तक अंग्रेजी की अनुवर्तिता करने के बाद भी भारतीय भारतवर्ष इंडिपेंडेंस को अधीनता क्यों नहीं कह सका। उसने अपनी आज़ादी के जितने भी नामकरण किए, मतलब जब देश की आज़ादी के लिए आ, क्या कहिए क्रांति चल रही थी, तो क्रांति के समय जो नामकरण किया गया वह उसमें कौन कौन सा नाम रखा गया, सब में स्व का बंधन रखा गया। कैसे? तो स्वाधीनता, स्वराज, ठीक है, स्वतंत्रता इत्यादि शब्दों का यूज़ किया गया। इन इन सबों में स्व का बंधन अवश्य रहा। यह क्या संयोग की बात है या हमारी समूची परंपरा ही अनजाने में हमारी भाषा के भाषा के द्वारा प्रकट होती है। मतलब हम जो भाषा बोलते हैं वह हमारे परंपरा के अनुसार होता है, हमारे जो पूर्वज जिस तरह से हमारे गुण भर के गए वैसा ही भाषा में यूज़ कर पाते हैं। मुझे प्राणी विज्ञानी की बात फिर याद आती है, सहजात वृत्ति अनजान स्मृतियों का ही नाम है। आपको पता ही है आपको कि ये क्वेश्चन आएगा सहजात वृत्ति से, तो सहजात वृत्ति जो है कि अनजाना स्मृतियों का ही एक नाम है। तो सहजात वृत्तियाँ जो है कि अनजाना स्मृतियों को कहते हैं, जो अनजाने में कहते हैं कि आप करते नहीं हैं लेकिन फिर भी अपने आप शरीर में आपका परिवर्तन हो रहा है, वैसे वृत्तियों को हम सहजात वृत्तियाँ कहते हैं। स्वराज होने के बाद स्वन स्वभावतः ही हमारे नेता और विचारशील नागरिक सोचने लगे हैं कि इस देश को सच्चे अर्थों में सुखी कैसे बनाया जाए। हमारे देश के जो नेता थे और हमारे देश के जो नागरिक थे, जिन्होंने देश की आज़ादी के लिए कठिन परिश्रम किए, जब हमको आज़ादी मिलने वाली था तो लोग सोचने लगे कि हमारे देश को सच्चे अर्थों में, मतलब रियल से रियल मीन में, मतलब रियल कैसे मैं उसको जो है कि सुखी बनाया जाए। हमारे देश के लोग पहली बार यह सब सोचने लगे हो, ऐसी बात नहीं है। हमारा इतिहास बहुत पुराना है। हमारे शास्त्रों में इन समझ है ना इस आ, समस्या को नाना नाना भावों और नाना पहलुओं से विचार किया गया है। देखिए हमारा इतिहास अगर कोई कहे कि भारत कोई नया देश नहीं है, ठीक है, कोई नया जन्म नहीं हुआ है, सैकड़ों हजारों साल पुराना हमारा देश है। चंद्रगुप्त मौर्य, सिंधु घाटी सभ्यता आप जानते होइएगा, ठीक है, और अशोक जैसे महान शासकों के समय हमारा देश रहा है। यहाँ यहाँ चंद्रगुप्त मौर्य जैसे शासक हुए हैं, महान विक्रमादित्य हुए हैं, समुद्रगुप्त हुए हैं, वैसे शासकों का देश है। तो ऐसी बात नहीं है, यहाँ पर चाणक्य हुए हैं, ठीक है, तो वैसे गुरुओं का यह देश है, वैसे महान पुरुषों का देश है। तो यहाँ पर राजनीति हम लोग नया पकड़ने लगे हो, देश नया पचराने लगे हो, ऐसी बात नहीं है। हमारा इतिहास बहुत पुराना है, बहुत विपुल है। हमारे है ना हमारे अनजाने में भी ये बातें एक खास दिशा में सोचने की प्रेरणा देती है। यह ज़रूरी है कि परिस्थितियाँ बदल गई है। यह ज़रूर है कि परिस्थितियाँ बदल गई है, मतलब जो पहले की परिस्थिति, अब आज से हज़ार साल पहले जो सिचुएशन था, आज वह सिचुएशन नहीं है, परिस्थितियाँ बदल गई है।
उपकरण नए हो गए हैं और उलझनों की मात्रा भी बहुत बढ़ गई है, पर मूल समस्याएँ बहुत अधिक नहीं बदली है। भारत भारतीय चित्त जो आज भी है ना अनधीनता के रूप में न सोचकर स्वाधीनता के रूप में सोचता है। आज जो भारत का चित्त है, वो मन है, वह आज भी अधीनता के रूप में न सोचकर स्वाधीनता के रूप में सोचता है। वह हमारे दीर्घकालीन संस्कारों का फल है और जो ये सोचते हैं हम लोग ये स्वाधीनता के विषय में, ये हमारा जो है कि दीर्घकालीन संस्कारों का फल है, मतलब हमारे जो पूर्वज हमें संस्कार भरे उसका फल है। वह स्व के बंधन को आसानी से नहीं छोड़ सकता। अपने है ना अपने आप पर अपने आप के द्वारा लगाया हुआ बंधन हमारी संस्कृति की बड़ी भारी विशेषता है। हमारी संस्कृति की सबसे बड़ी विशेषता क्या है? अपने आप का अपने आप पर लगाया गया बंधन। यहाँ पर ऑब्जेक्टिव आपको पूछ सकता है कि हमारी संस्कृति की सबसे बड़ी विशेषता क्या है, तो अपने आप का अपने आप पर लगाया गया बंधन सबसे बड़ी हमारी विशेषता है हमारी संस्कृति की। आगे देखते हैं कि आ, मैं ऐसा तो नहीं मानता कि जो कुछ हमारा पुराना है, जो कुछ भी हमारा विशेष है, उससे हम है ना चिपटे ही रहे। पुराना का मोह है ना सब समय वांछनीय नहीं होता। मरे बच्चे को गोद में दबाए रखने वाली बंदरिया मनुष्य का आदर्श नहीं बन सकती। देखिए आगे थोड़ा सा समझ लीजिए इसको, तो आगे बढ़ते हैं कि पुराने का मोह सब समय वांछनीय नहीं। देखिए पुराना सब दिन कहिए कि नहीं आ, हम ऐसे हैं वैसे, ऐसे थे वैसे थे, हम महाराजा के पुत्र थे, तो यह थे वाली बात हो गई, ठीक है। तो ज़रूरी नहीं है कि हम थे वाले में से काम चलाए, हमको आज वाला में भी देखना पड़ेगा और जो पुराने चीज़ में जो अच्छे चीज़ थे उसको अपनाना पड़ेगा और जो परिस्थिति के अनुसार धीरे धीरे बदलते जा रहे हैं उसको छोड़ना पड़ेगा और प्लस नए परिस्थितियाँ जो आपके लिए अच्छे हैं उसको अपनाना पड़ेगा। तो देखिए तो लेखक आगे क्या कहते हैं समझिए कि कालिदास ने कहा था कि सब पुराने है ना सब पुराने अच्छे नहीं होते और सब नए खराब ही नहीं होते। मतलब पुराने सब जो है वो सब अच्छे नहीं है। अब पुराने में सती प्रथा था तो, तो अच्छे नहीं था, ठीक है। और आज नए ज़माने में भी आ, बहुत सारे समस्याएँ बढ़ गए हैं, ठीक है। तो वो समस्याएँ भी जिस जैसे कि हम क्या कहें आपको कि आधुनिक समय में लोग ईमानदारी खो रहा है, धन के लोभ में बढ़ रहा है, ऐशो आराम के पीछे लोग जो है कि अपना ज़िंदगी बर्बाद कर रहा है। तो ये सारे चीज़ अच्छे नहीं हैं। तो जो नए हैं जो ख़राब हैं उनको छोड़ देना है, जो पुराने हैं जो अच्छे हैं उनको अपना लेना है। भले लोग दोनों है ना दोनों की जांच कर लेते हैं, भले लोग मतलब अच्छे लोग जो होते हैं दोनों जांच कर लेते हैं, जो हितकर होता है उसे ग्रहण करते हैं और है ना और मूढ़ लोग दूसरों के इशारे पर भटकते हैं। सो हमने सो हमें परीक्षा करके हितकर बातें सोच है ना सोच लेनी होगी और अगर हमारे पूर्व संचित भंडार में वह हितकर वस्तु निकल आवे तो है ना तो इससे बढ़कर और क्या हो सकता है। देखिए।
हमें जो भले लोग होते हैं वे लोग क्या करते हैं, भले लोग जो होते हैं वे जो नए पुराने दोनों में तुलना कर लेते हैं और जो उनके लिए अच्छा होता है उसको रख लेते हैं और जो ख़राब होता है उनको छोड़ देते हैं। तो इससे बढ़कर और क्या हो सकती है। जातियाँ इस देश में अनेक आई, मतलब हमारे देश में बाहर से बहुत सारी जातियाँ समय समय पर आए हुए हैं। आप जानते ही हैं कि इस्लाम हो गया या पारसी हो गए या चर्च वाले जो हो गए क्रिश्चियन लोग, ठीक है, वे सारे लोग हमारे यहाँ के नहीं है, हमारे यहाँ के नहीं है। हमारे यहाँ के लोग जो है कि सनातन धर्म वाले हैं, ठीक है, और हिंदू लोग थे यहाँ पर मूल निवासी, लेकिन बाहर से बहुत सारी जातियाँ आई, ठीक है, और यहाँ पर आकर के बस गई। जातियाँ इस देश में अनेक आई, लड़ है ना, लड़ती झगड़ती भी रही, फिर प्रेम पूर्वक बस भी गई। सभ्यता की नाना सीढ़ियाँ पर है ना खड़ी और नाना ओर मुख करके चलने वाली इन जातियों के लिए एक समान धर्म खोज निकालना कोई सहज बात नहीं है। नाना का मतलब आपके नाना या हमारे नाना नहीं है, ठीक है, नाना का मतलब यहाँ अनेक है। तो सभ्यता की नाना सीढ़ियों पर खड़ी और नाना ओर मुख करके चलने वाली इन जातियों के अनेक आ, के लिए अनेक नए क्या है कि सभ्यता की नाना सीढ़ियों पर खड़ी और नाना और मुख करके चलने वाले इन जातियों के लिए एक सामान्य धर्म खोज निकालना कोई सहज बात नहीं है। अभी चूँकि अलग अलग देशों से अलग अलग जातियाँ आकर के हमारे यहाँ बस गई हुई हैं, तो सभी के लिए एक प्रकार का धर्म खोज कर निकालना कोई सहज काम नहीं है, कोई आसान काम नहीं है। भारतवर्ष के ऋषियों ने अनेक प्रकार से इन समस्याओं को सुलझाने की कोशिश की थी, पर एक बात उन्होंने है ना उन्होंने लक्ष्य की थी, समस्त वर्णों और समस्त जातियों का एक समान आदर्श भी है, वह है अपने ही बंधनों में अपने को बांधना। है ना, मनुष्य पशु से किस बात से भिन्न है? मनुष्य और पशु तो एक ही तरह के जीव है, लेकिन भिन्न किस बात से है? देखिए, कुछ तो समानताएं हम में है, जैसे कि समानता क्या क्या है, आहार निंद्रा, हम भी खाते हैं, वो भी खाता है, हम भी सोते हैं, वो भी सोता है। पशु सुलभ स्वभाव उसके ठीक वैसे ही जैसे अन्य प्राणियों के है, लेकिन वह भी आ, वह फिर भी पशुओं से भिन्न है। उसमें संयम है, है ना, दूसरों के सुख दुख के प्रति संवेदना है, श्रद्धा है, तप है, त्याग है। जो हम मनुष्य हैं, अगर मनुष्य वास्तव में मनुष्य है तो हमें जो है कि अपने आप पर संयम रखना होगा। जैसे कि कभी गुस्सा आता है तो अपने आप पर कंट्रोल कर पाना, ठीक है, आ, कभी किसी चीज़ के प्रति ज़्यादा आसक्ति हो पाती है तो उसे रोक पाना, ये संयम है। दूसरों के सुख दुख के प्रति संवेदना रखना है, मतलब कि जो दूसरे जो लोग होते हैं हमसे जो आस पड़ोस में रहते हैं, अगर वह खुशहाल हैं तो हमको उस खुशी में शामिल होना, दुखहाल है तो थोड़ा सा उनके दुखों में शामिल होकर के उन्हें संतावना देना, यह मनुष्य मनुष्य इंसान रूपी स्वभाव है, श्रद्धा, तप और त्याग है। वह वह मनुष्य के स्वयं के उद्भावित बंधन है, इसलिए मनुष्य झगड़े झंझट को इसलिए मनुष्य झगड़े झंझट को अपना आदर्श नहीं मानता। गुस्से में आकर चढ़ दौड़ कर चढ़ दौड़ने वाले चढ़ दौड़ने वाले अविवेकी को बुरा समझ समझ समझता है और वचन, मन और शरीर शरीर से किए गए असत्य आचरण को गलत आचरण मानता है। हमारा जो मनुष्य है, हमारे जो मस्तिष्क है, वह रियल में अगर हमसे कोई गलती हो जाता है तो उसको महसूस कर पाता है कि हमसे गलती हो पाया, वही रियल में मनुष्य है, नहीं तो वह पशु के समान ही है, गलती करके भी वो दूसरों पर चढ़ा हुआ रहता है। यह किसी भी जाति या वर्ण या समुदाय का धर्म नहीं है, यह मनुष्य मात्र का धर्म है। मीन्स सुख में दुख में शामिल होना, श्रद्धा रखना, तप करना और त्याग करना, यह मनुष्य मात्र का धर्म है, यह किसी जाति का धर्म नहीं है। महाभारत में इसलिए निर्भय भाव, सत्य और अक्रोध को सब वर्णों का समान धर्म कहा गया है। देखिए एक श्लोक महाभारत से यहाँ पर लिखा गया है कि एतैधि विततम श्रेष्ठम सर्वभूतेषु भारत निर्वैदिता महाराज सत्यम क्रोधे एव च। अन्यत्र इसमें निरंतर दानशीलता को भी गिनाया गया है। निरंतर दानशीलता मतलब लगातार हमको दान करना चाहिए। जो हमसे मजबूर लोग हैं, जो लोग आ, काम नहीं कर पाते हैं, जिनकी ज़िंदगियाँ रुक गई हुई है, वैसे लोगों को हमें मदद करनी चाहिए। यह आत्मनिर्मित बंधन ही मनुष्य को, एक मिनट थोड़ा छूट गया यहाँ पर, देखिए फिर देखिए कि अन्यत्र इसमें दानशीलता को भी गिनाया गया है। दानशीलता का मतलब हो गया दान करना, मतलब जो मजबूर लोग आपके यहाँ आ जाते हैं कुछ मांगने, ठीक है, उनको दान में देना कोई चीज़। गौतम ने ठीक ही कथा ना गौतम ने ठीक ही कहा था कि मनुष्य की मनुष्यता यही है कि वह सबके सुख दुख को सहानुभूति के साथ देखता है। यह आत्मनिर्मित बंधन ही मनुष्य को मनुष्य बनाता है। आत्मनिर्मित बंधन मतलब आपके द्वारा बनाया गया बंधन ही जो है कि मनुष्य को मनुष्य बनाता है। अहिंसा, सत्य और अक्रोध मूलक धर्म का मूल उत्स यही है। मुझे आश्चर्य है कि अनजाने में भी अनजान में भी हमारी भाषा में यह भाव कैसे रह गया, लेकिन मुझे नाखून के बढ़ने पर आश्चर्य हुआ था। अज्ञान सर्वत्र आदमी को पछाड़ता है और आदमी है कि सदा उसे लोहा लेने को कमर कसे है। देखिए अज्ञानता, हम लोग कभी-कभी अज्ञानता मतलब जानकारी की हीनता, जानकारी की कमी होने से कभी-कभी वैसे काम कर बैठते हैं जो हमको नहीं करना चाहिए, ठीक है। मनुष्य को सुख है ना कैसे मिलेगा? बड़े-बड़े नेता कहते हैं मनु वस्तुओं की कमी है और मशीन बैठाओ और उत्पादन बढ़ाओ और धन की वृद्धि करो और बाह्य उपकरणों की ताकत बढ़ाओ। जो नेताजी लोग होते हैं चुनाव जीतने के लिए बड़े-बड़े है ना आपको भाषण देंगे और आपको बहलाने फुसलाने का प्रयास करेंगे, कहेंगे कि हमारे देश में जो है कि वस्तुओं की कमी हो गई है, मशीन लगना चाहिए, उत्पादन बढ़ना चाहिए, है ना, धन की वृद्धि होना चाहिए और बाहरी कंपनियों का आगमन होना चाहिए। तो बात सही है, बाहरी कंपनियों का आगमन तो होना चाहिए, लेकिन ईस्ट इंडिया कंपनी भी बाहरी था, है ना, जिसके गुलाम सौ लगभग में जो बंगाल का युद्ध हुआ था वहाँ से लेकर के, ठीक है, और आपको जो है कि अपना उन्नीस सौ सैंतालीस तक ले, ठीक है, दो सौ तीन सौ साल तक ले जो है कि दो सौ साल तक लगभग गुलाम रहना पड़ा अंग्रेजी का, है ना, अंग्रेज़ों का। किस कारण? वही ईस्ट इंडिया कंपनी के कारण। तो बाहरी कंपनियों का बेसी आगमन सही नहीं है, ठीक है, उससे आर्थिक विकास तो होता है, लेकिन कभी-कभी कंपनियां हावी हो जाती है तो अपने देश को भी जो है कि अपने अधीन ले लेती है जहाँ पर रहती है। उसने आ, एक बूढ़ा था, एक बूढ़ा व्यक्ति का, उसने कहा था बाहर नहीं भीतर की ओर देखो, हिंसा को मन से दूर करो, मिथ्या को हटाओ, क्रोध और द्वेष को दूर करो, लोक के लिए कष्ट सहो, आराम की बात मत सोचो, प्रेम की बात सोचो, आत्मतोषण की बात सोचो, काम करने की बात सोचो। उसने कहा प्रेम ही बड़ी चीज ना बड़ी चीज़ है क्योंकि वह हमारे भीतर है। उच्छृंखलता पशु की प्रवृत्ति है, स्व का बंधन मनुष्य का स्वभाव है। बूढ़े की बात अच्छी लगी या नहीं पता नहीं, उसे गोली मार दी गई। आदमी के नाखून बढ़ने की प्रवृत्ति नहीं हावी हुई है। मैं हैरान होकर सोचता हूँ बूढ़े ने कितनी गहराई में बैठकर मनुष्य की वास्तविक चरितार्थ का पता लगाया। देखिए कोई बूढ़ा व्यक्ति था जिन्होंने बहुत अच्छे बात कहा मनुष्य के लिए, लेकिन उसका बात चूँकि वह बहुत बहुत ऐसा कुछ कहा गया, देखिए जैसे कहा, क्या कहा उसने कहा कि बाहर नहीं भीतर की ओर देखो। जैसे पहले बाहर तो हम लोग ज़्यादातर हम लोग यही करते हैं, ठीक है, बाहर की ओर देखते हैं कि फलाना क्या कर रहा है, उसका बेटा क्या कर रहा है, उसकी बेटी क्या कर रहा है, वो क्या कर रहा है, उसके साथ क्या हो रहा है। ये नहीं, पहले अपना देखिए, आप अपना देखते ही नहीं है कि हम गलत हैं या सही है, और दूसरे की गलतियों को हम खोज खोजने लगते हैं कि फलाना क्या है। और क्या कहा कि हिंसा को मन से दूर कर दो, मारपीट जो करते हैं, गाली गलौज करते हैं, उस चीज़ को बाहर निकाल दीजिए। मिथ्या को हटाओ, झूठ मत बोलिए, क्रोध और द्वेष को दूर कर दीजिए, लोक हित के लिए कष्ट सहिए, आराम की बात मत सोचिए, प्रेम कीजिए, आत्मपोषण की बात सोचिए, काम करने की बात सोचिए। अब जब ऐसे ऐसे बात करना शुरू किया तो लगा लोग कि लोगों को भड़का देगा। और लोग देखिए बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं कि आपको भड़का करके ही वो मुनाफा कमा पाते हैं। तो वे क्या करते हैं कि लोगों को जाति के नाम पर, वंश के नाम पर, क्षेत्र के नाम पर भड़काते रहते हैं और अपना काम निकालने रहते, अपना काम निकालते रहते हैं। इसीलिए बूढ़ा ने कहा था कि प्रेम ही बड़ी चीज़ है, वह हमारे भीतर की है। और जब हम देखिए जिससे भी हम प्रेम करते हैं, चाहे हमारे माता पिता हो या रिलेटिव हो या भाई बहन हो, ठीक है, चाहे और भी कोई अन्य हो, अगर उसके साथ कोई गलत करता है तो हम आ, वो मतलब गलत को गलत कहते हैं और सही को सही कहते हैं। तो वही सबके साथ होना चाहिए, क्योंकि गलत हर स्थिति में गलत है और सही हर स्थिति में सही है। ऐसा कोई दिन ऐसा कोई दिन आ सकता है जब जबकि मनुष्य ने नाखूनों का बढ़ाना बंद हो जाएगा। ऐसा कोई दिन आएगा, कभी लेखक कह रहे हैं कि ऐसा कोई दिन आएगा कि मनुष्य के नाखूनों का बढ़ना बंद हो जाएगा। प्राणी शास्त्रियों का ऐसा अनुमान है कि मनुष्य का अनावश्यक अंग उसी प्रकार झड़ जाएंगे जिस प्रकार अनावश्यक अंग जो मतलब बेकार अंग है उसी प्रकार झड़ जाएंगे जिस प्रकार है ना पूंछ झड़ गए। देखिए ऐसा माना जाता है कि हम लोग जो है कि आ, आ, जो है कि बंदर जाति से आगे बढ़े हुए हैं, ठीक है। तो जिसका पूंछ था बंदर जाति का, वह पूंछ इस प्रकार खत्म हो गया। समय आने पर जो हमारे नाखून है वो भी क्या हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। उस दिन मनुष्य की पशुता भी लुप्त हो जाएगी और उसी दिन यह नाखून हमारे खत्म होंगे जिस दिन हमारी पशुता खत्म हो जाएगी। शायद उस दिन वह मरणाशास्त्रों का प्रयोग भी बंद कर देगा। तब तक इस बात को, है ना, इस बात से छोटे बच्चों को परिचित करा, करा देना, है ना, वांछनीय ज्ञान पड़ता ही है कि मनुष्य अपनी इच्छा, मनुष्य की अपनी इच्छा है ये कि वृहद जीवन में अस्त्र शस्त्रों का बढ़ने देना मनुष्य की अपनी इच्छा आ, की निशानी है, अपनी इच्छा की निशानी है और उनकी बाढ़ को रोकना मनुष्यत्व का तकाजा है। देखिए, जैसे कि जो खराब हम अस्त्र शस्त्र बढ़ा रहे हैं वो हमारी पाशविक प्रवृत्ति है और कोई मनुष्य जो है कि अस्त्र शस्त्र बढ़ाने पर रोक लगा रहा है, वो कह रहा है कि नहीं ये सब ठीक नहीं है, तो वो क्या है कि मनुष्यत्व है। मनुष्य मनुष्य में जो घृणा है जो अनायास बिना सिखाए आ जाती है। देखिए, घृणा करने का भाव हमें कोई सिखाता नहीं है, फिर भी हमारे अंदर अनायास मतलब अपने आप आ जाता है, सिखा आ जाता है। वह पशुत्व का द्योतक है। और अपने को संयम रखना, दूसरों के मनोभावों पर आदर करना, दूसरों के मनोभावों का आदर करना मनुष्य का स्वधर्म है। बच्चे यह जाने तो अच्छा हो कि अभ्यास और तप से प्राप्त वस्तुएं मनुष्य की महिमा को सूचित करता न करती है। देखिए, कोई हम कोई वस्तु अर्जित कर रहे हैं तो अर्जित कर रहे हैं, अगर हम तपस्या से करते हैं और मेहनत से करते हैं तो हम उसके कीमत को जानते हैं कि इसका कितना कीमत है, ठीक है, कितना हमको मेहनत करना पड़ा है। और बिना मेहनत के कोई चीज़ हमको इधर उधर से मिल जाता है तो हम उसके मूल को नहीं जानते हैं, उसके महत्व को नहीं जानते हैं और समझते हैं कि इसका कोई महत्व नहीं है। लेकिन वही अगर व्यक्ति पाँच हज़ार रुपया मेहनत से कमाता है तो उसको लगता है कि ये पाँच हज़ार है, और ऐसा ही कहीं मिल जाता है तो कहता है चलो खर्च कर लेते हैं, पार्टी कर लेते हैं, खा जाते हैं और आ जाएगा तो भुला जाएगा। तो ऐसा नहीं होता है जी। अगर मेहनत से हम पैसा कमाते हैं तो हमें उसमें मेहनत का रंग रहता है, वो हमें अच्छे लगते हैं, और जो फ्री के पैसे आ जाते हैं उसको लोग खा पी करके ऐसे ही उड़िया देते हैं। सफलता और चरितार्थ में अंतर है। देखिए, सफलता और चरितार्थ में अंतर है, क्या अंतर है समझिए। मनुष्य शस्त्रों के संचयन संचयन से, बाह्य उपकरणों के बाहुल्य से उस वस्तु को पा भी सकता है जिसे उसने बड़े आडंबर के साथ सफलता नाम दे रखा है। देखिए, परंतु मनुष्य की चरितार्थ प्रेम में है, मैत्री में है, त्याग में है और अपने को सबके मंगल के लिए निशेष भाव से दे देने में है। देखिए, हम लोग कोई भी वस्तु है, चाहे कोई भी चीज़ है, उसको प्राप्त कर सकते हैं। तो उसको प्राप्त करने का दो तरीका होता है, एक ज़बरदस्ती होता है, एक प्रेम पूर्वक होता है। तो प्रेम पूर्वक जो प्राप्त करते हैं वो हमारा चरितार्थ है, और जबरन बलपूर्वक जो हम प्राप्त करते हैं वो हमारी सफलता है, ऐसा माना जाता है।
नाखूनों का बढ़ना मनुष्य की उस अंध सहजात वृत्ति का परिणाम है जो उसके जीवन में सफलता ले लेना ले आना चाहती है। नाखूनों का बढ़ना मनुष्य की उस अंध सहजात वृत्ति का परिणाम है जो उसके जीवन में सफलता ले आना चाहती है। उसको काट देना काट देना उस स्वनिर्धारित आत्मबंधन का फल है जो उसे चरितार्थ की ओर ले जाता है। कमबख्त नाखून बढ़ते हैं तो बढ़े, मनुष्य मनुष्य उन्हें बढ़ने नहीं देगा। कमबख्त नाखून है मतलब नाखून का महत्व यहाँ पर यह है कि पशु प्रवृत्ति बढ़ती है तो बढ़े, लेकिन जो है कि मनुष्य को बढ़ने नहीं देगा, उसको ख़त्म करके ही रहेगा, ठीक है। तो इस तरह से यह चैप्टर आपका आज ख़त्म होता है। इसका जो है कि हम प्रश्न उत्तर आपको अगला वीडियो में लेकर के आएंगे। उस वीडियो का नोटिफिकेशन लेने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको लगता है कि वीडियो काफ़ी अच्छा है, आपके लिए यूजफुल लगा, तो आप वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। धन्यवाद।